हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ श्वेता, shweta's kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बिल्कुल हलवाई स्टाइल के नमक पारे, वो भी काजू के शेप में। नमक पारे तो सभी को बहुत पसंद आता है, ये चाय या कॉफ़ी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। आज मैं जो नमक पारे बताऊंगी वो बहुत ही करारे और खास्ता है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बनाऊंगी। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। नमक पारे के लिए सबसे पहले मैदा का डो तैयार करना है। उसके लिए यहाँ मैं दो कप मैदा ली हूँ। मैदा में मिक्स करेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक पारे में अच्छा फ्लेवर लाने के लिए यहाँ मैं डालूंगी हाफ चम्मच काला जीरा और हाफ चम्मच अजवाइन। इसे हाथों से क्रश करके डालें। सारे इंग्रेडिएंट्स को मैदा में मिक्स कर लें। सारे इंग्रेडिएंट्स मैदा में अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब नमक पारा को खास्ता बनाने के लिए यहाँ मैं डालूंगी हाफ कप मेल्टेड घी। मैदा में घी अच्छी तरह से मिक्स कर लें। आप घी नहीं डाल के यहाँ पे वेजिटेबल ऑयल भी डाल सकते हैं। निमकी हो या शक्कर पारे, इन सब में तो मोयम लगता ही है, तभी वो खास्ता और करारे बनते हैं। घी अच्छे से मैदा में मिक्स हो गया है। इसे जब मुट्ठी में ले तो मैदा इस तरह बंधना चाहिए। देखिए ये अच्छी तरह से बंध रहा है, इसका मतलब इसमें जो ऑयल या घी डाली हूँ ये परफेक्ट मात्रा में इसमें पड़ा है। अब मैदा में थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और साथ ही साथ इसे मसलते हुए इसे गूंद लेंगे। ध्यान रखें कि ज़्यादा पानी एक बार में ना डालें, वरना ये गीला हो जाएगा और ये खास्ता नहीं बन पाएगा। इसका डो थोड़ा हार्ड ही होना चाहिए। नमक पारे के लिए देखिए मैं आटा गूंथ कर तैयार कर ली हूँ। देखिए इसका डो इस तरह का हार्ड होना चाहिए, तभी ये खास्ता बनेगा। और इसे तैयार करने में मुझे इस ग्लास से हाफ ग्लास पानी लगा है। अब इसे ढककर पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। इसके बाद इसे नमक पारा बनाना स्टार्ट करेंगे। बीस मिनट हो गया है, अब ढक्कन हटा लें। ये डो हमारा परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। अब इसे दो भागों में डिवाइड कर देंगे। इसे इस तरह हाथों से करते हुए लंबा कर लें और फिर इसे दो भागों में डिवाइड कर दें। इस भाग को ढक कर रख दें और इससे एक बड़ी लोई तैयार कर लें इस तरह से।
बड़ी लोई बनकर हमारा तैयार है। अब इसे बेलना स्टार्ट करेंगे। इसे बेलना थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि ये थोड़ा हार्ड डो है तो थोड़ी सी मुश्किल होती है। इसे किसी भी शेप में बेल सकते हैं क्योंकि इसे अपने मनपसंद शेप से इसे काटना ही है। इसे बहुत ज़्यादा मोटा या फिर बहुत ज़्यादा पतला ना करें। देखिए, इसकी थिकनेस इस तरह की होनी चाहिए। इसे बेल कर तैयार कर ली हूँ, लेकिन इसके साइड वाले भाग जो फटा-फटा है इसे काट कर निकाल दूँगी ताकि काजू के शेप में जो इसे काटने वाली हूँ ये अच्छे से शेप में आए, इसलिए इसके साइड वाले भाग को काट कर निकाल दें। काजू के शेप में काटने के लिए मैं यहाँ पे दवा के बॉटल का ढक्कन ली हूँ, ये शार्प है और इसे काटना स्टार्ट करूँगी। आधा भाग इसका बाहर रहना चाहिए और बॉटल का आधा भाग मैदे के ऊपर रहना चाहिए, मैदे के डो के ऊपर, और इसे काटना स्टार्ट करूँगी। पहला भाग इसे काट कर साइड कर देंगे और फिर उसी तरह से इसे फिर से काटना स्टार्ट करेंगे। देखिए, ये काजू के शेप का नमक पारा बनकर तैयार है। देखिए, इसी शेप का मैं काटूंगी। ये बिल्कुल लग रहा है ना काजू के शेप के जैसा। अब इसी तरह से इसे काटना स्टार्ट कर देंगे। इसे काटना बहुत ही आसान होता है, ये बहुत ही आसान तरीके से कट जाता है। पहला लाइन मेरा कट चुका है, अब दूसरा लाइन भी इसी तरह काट लेंगे। आप चाहें तो कोई भी मनपसंद शेप दे सकते हैं इसमें। सारे लोहिए से काजू के शेप में नमक पारे काट कर तैयार कर ली हूँ। देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है। अब इसे फ्राई करूँगी। फ्राई करने के लिए एक बड़ी बर्तन में तेल डालूँगी और तेल ज़्यादा ही डालूँगी क्योंकि इसे डीप फ्राई करना है। तेल देखिए गर्म हो गया है। इसमें मैं एक सेब डालकर देख चेक कर लूँगी। देखिए बुलबुला आना स्टार्ट हो गया है, इसका मतलब तेल गर्म हो चुका है और मुझे इतना ही हीट का तेल चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए तेल, वरना ये अच्छे से पकेगा नहीं और जल जाएगा ये, इसका कलर डीप हो जाएगा और ये अंदर से पक नहीं पाएगा। इसे लो से मीडियम फ्लेम में ही फ्राई करें, तभी ये अच्छे से पक पाएगा, अच्छे से फ्राई हो जाएगा। और इसे अलट पलट कर फ्राई कर लें। देखिए इसका कलर धीरे धीरे चेंज होना स्टार्ट हो गया है। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई करना है।
देखिए काजू के शेप का नमक पारा का कलर कितना अच्छा आ गया है। ये परफेक्ट बना है। ये अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसे तेल से बाहर निकाल लेंगे। देखिए ये कितना अच्छा बना है। अब इसे किचन टॉवल में निकाल लेंगे। इसी तरह अब दूसरे बैच को भी फ्राई कर लेंगे। नमक पारे मेरे सारे बनकर तैयार हो गए हैं। ये बहुत ही अच्छा बना है। देखिए मैं इसे पास से दिखा रही हूँ, कितना अच्छा लग रहा है ये। इसका साउंड सुनिए कितना अच्छा लग रहा है। साउंड से ही लग रहा है ये बहुत ही खास्ता बना है। एक तोड़ कर दिखा रही हूँ। देखिए ये अंदर से भी कितने अच्छी तरह से सिक चुका है। ये परफेक्ट बना है। ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस करें नेक्स्ट वीडियो के लिए। Thank you.